आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी वेज लॉलीपॉप बनाने की रेसिपी। वेज लॉलीपॉप बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं और ये झटपट बन के भी तैयार हो जाते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने तीन उबले हुए आलू लिए हैं, जिसको हमने मैशर की हेल्प से मैश कर दिया। मैश होने के बाद इसके अंदर हमने मसालों को ऐड करा है। डेढ़ छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच इसके अंदर हमने डाला है जीरा, साथ में एक छोटी चम्मच नमक। सभी मसालों को आलू के अंदर अच्छे तरीके से मिक्स करके इसकी स्टफिंग को रेडी कर लेंगे। स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है। यहाँ पर हमने थोड़ी सी स्टफिंग ली है, जिसके अंदर हमने ऐड करी है mozzarella cheese. Mozzarella cheese add करने के बाद इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद छोटे छोटे से हमने गोले बनाकर तैयार कर लिए। अब गोले को हमने सिलेंड्रिकल शेप दी है यहाँ पर और इसके बाद में हम यहाँ पे स्लरी बना के रेडी करते हैं। स्लरी बनाने के लिए हमने डाला है एक चम्मच मैदा, साथ में एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और दोनों को पानी के साथ मिक्स करते हुए एक इसका स्लरी रेडी कर ली। स्लरी के बाद हमने यहाँ पर रखे हैं एक प्लेट में ब्रेड क्रम्स। तो सबसे पहले जो हमारे रोल्स है, इसको हम स्लरी के अंदर डिप करेंगे। इसके बाद हम इसको ब्रेड क्रम्स के अंदर लगा देंगे। इसके हम डबल कोटिंग करेंगे यहाँ पर। तो हमने दोबारा से इसको स्लरी के अंदर डाला है और फिर से हमने ब्रेड क्रम्स के अंदर इसको डाल दिया। इसी प्रोसेस को हम रिपीट करेंगे सभी ब्रेड रोल्स के साथ में। ये हमारे रोल्स जो है वो रेडी हो चुके हैं। हमने एक प्लेट के ऊपर इसको रेडी कर लिया। यहाँ पर हमने ऑयल रखा है कढ़ाई के अंदर, जिसको हमने फुल फ्लेम पर चढ़ा दिया है। यहाँ पर हमारे जो फ़र्स्ट बैच है, इसके अंदर हमने चार ब्रेड रोल्स को डाला है इसके अंदर और ये जो हमारे रोल्स है वो रेडी हो चुके हैं। रोल्स रेडी होने के बाद हमने एक अलग प्लेट पे निकाला, जिसके अंदर हमने यहाँ पर स्टिक्स लगा दी। तो ये हमारे वेज लॉलीपॉप रेडी है बनकर और ये बन के बहुत ही जल्दी तैयार हो जाते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। आपको आज की वीडियो कैसी लगी वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक करें, चैनल पे नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं, मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है madhukirasoi और साथ में आप यूट्यूब पर भी मुझे फॉलो करें madhukirasoi.